IIT Bhilai का हमने पूरा प्लेसमेंट रिकॉर्ड देखा, क्या ये फायदेमंद रहेगा कि फिर हम ज्वाइन करें? यहाँ पे लास्ट थ्री इयर्स में आप देख सकते हो average CTC, number of offers, number of recruiters और प्लेसमेंट जो कि कैंपस पे आए सब इंक्रीज हुआ है। नमस्कार मित्रों, तो आज के वीडियो सेशन में हम IIT Bhilai के बारे में बात करने वाले हैं। इसका पूरा प्लेसमेंट डेटा जो है मैंने वेबसाइट से इनका लिया है, जो इनके प्लेसमेंट रिपोर्ट है वहां पे मैं जाके इनका जो भी है डेटा को कंपाइल किया है। तो लास्ट थ्री ईयर का डेटा यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि IIT Bhilai यहाँ पे इनोवेशन हो रहा है। अगर हम काम करेंगे, यहाँ पे पढ़ेंगे तो क्या हमारा जो फ्यूचर में हम इनोवेट करेंगे कुछ, या फिर हम अपना टाइम वेस्ट करेंगे, इसी के ऊपर पूरा वीडियो सेशन आज रहेगा। तो यहाँ पे मैं बीटेक और एमटेक दोनों का प्लेसमेंट डेटा लाया हूँ। तो आप में से जो लोग बीटेक के लिए जा रहे हैं वो बीटेक का डेटा देखिए, जो लोग एमटेक के लिए जाते हैं वो एमटेक का डेटा आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो सेशन यहाँ स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले IIT Bhilai के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये एस्टेब्लिश हुआ है 2016 में, एक न्यू IIT है छत्तीसगढ़ के भिलाई शहर में ये जो है आपका एस्टेब्लिश हुआ है। तो इसका जो अभी कैंपस है ये कुटेला भाटा भिलाई छत्तीसगढ़ में है। एकेडमिक्स प्रोग्राम की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बीटेक, एमटेक, एमएससी और पीएचडी है। कोलैबोरेशन यहाँ पे काफी सारा कर रहे हैं, काफी एमओयू साइन किया जा रहा है क्योंकि नया आईआईटीज है। अभी जो रैंकिंग है एज पर एनआईआरएफ, भिलाई जो है IIT Bhilai अभी एट्टी फर्स्ट रैंकिंग पे है इंडिया में। बहुत से एलमनी यहाँ से अभी पास आउट हो चुके हैं इन the last six years, आप यहाँ पे देख सकते हो। काफी ज्यादा यहाँ पे अकम्प्लिशमेंट्स भी है इन एलमनी का। रिसर्च हाईलाइट्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे काफी डाइवर्स रिसर्च टॉपिक्स जो है IIT Bhilai में चल रहा है, जो कि आप उनके वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हो। अब मैं placement data, BTech placement data की यहाँ पे बात करता हूं। तो ब्रांच वाइज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ बात करूंगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि CSE computer science IIT Bhilai का अगर मैं बात करूं तो 2019 में यहाँ पे 88.57 बच्चे प्लेस हुए थे, 2020-21 में 86.84 और 2021-22 में 93.02 बच्चे प्लेस हो गए थे। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो ग्रीन कलर है यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्लेस्ड है उस ब्रांच में, और ब्लू जो है वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड। तो काफी अच्छा IIT Bhilai में जो कंप्यूटर साइंस का ब्रांच है काफी अच्छा यहाँ पे प्लेसमेंट हुआ है। अगर डबल ई का बात करूं तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 2019-20 में 35 में से 21 बच्चे प्लेस हुए, 2020-21 में 38 में से 19, 50% के अराउंड बच्चे प्लेस हो गए, जहां पे कि 2021-22 पे 42 में से 39 बच्चे जो प्लेस हुए हैं। तो एक चीज यहाँ पे देखिए कि ये जो नंबर ऑफ प्लेसमेंट्स हो रहा है यहाँ पे ये ग्रो कर रहा है IIT Bhilai में, ठीक है।
अगर मैं यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करूं तो IIT Bhilai में आप जैसे देख पा रहे हो 2019-20 में 29 बच्चों में से सिर्फ 6 बच्चों को प्लेसमेंट मिला था, जबकि 20-21 में 36 में से 14 बच्चों को प्लेसमेंट मिला। वहीं पे 21-22 में 34 में से 28 बच्चों को प्लेसमेंट मिल गया, तो 34 में से 28 बच्चे कम नहीं होते हैं। तो यहाँ पे एक ट्रेंड आपको दिखा कि ये तीनों ब्रांच में कि जैसे जैसे यहाँ पे ईयर आपका आगे आते जा रहा है, number of placement, number of applicant versus number of placement, इसका रेशियो बहुत अच्छे हो जा-, होते जा रहा है। नियर अबाउट वन is to one पे हो रहा है। देखिए 90% के आसपास हो रहा है हर जगह, ठीक है। तो ये काफी अच्छा इंडिकेशन है कि जो लोग भी बीटेक ज्वाइन कर रहे हैं IIT Bhilai में यहाँ पे, तो उनका प्लेसमेंट इंप्रूव हो रहा है। अभी जो करंट ईयर का अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे प्लेसमेंट रिपोर्ट्स नहीं आए हैं, लेकिन अगर आप वेबसाइट या गूगल पे सर्च करेंगे तो प्लेसमेंट अभी भी काफी अच्छे हो रहे हैं IIT Bhilai में, आप देख सकते हो। अब अगर मैं एवरेज सैलरी की बात करूं तो यहाँ पे देखिए 19-20 में जो है हाईएस्ट सैलरी यहाँ पे मैंने डिनोट किया है कि CSE के लिए अराउंड 20 लाख था, लोएस्ट सैलरी 7 लाख के आसपास था, एवरेज सैलरी 12.09 लाख के आसपास है। वहां पे ही अगर आप देखेंगे कि डबल ई के लिए 2019-20 कैसा रहा तो 20 लाख का हाईएस्ट गया था, जबकि लोएस्ट यहाँ पे 6 लाख तक का था और एवरेज 11.21, ठीक है। मैकेनिकल के लिए हाईएस्ट 10.8, एवरेज यहाँ पे जो सॉरी लोएस्ट 6 है और एवरेज 7.51। वहीं अगर 20-21 की बात करूं तो आप देख सकते हो CSE में हाईएस्ट 36 लाख तक गया है, लोएस्ट अभी भी सेम 7 लाख है और एवरेज जो है वो बढ़ चुका है, 14.72 हो गया है। डबल ई की बात करूं तो यहाँ पे 19 लाख हाईएस्ट था, 6.5 लोएस्ट था, एवरेज जो है 10.37 है। और 2021 में सॉरी मैकेनिकल का जो है हाईएस्ट 13.5, लोएस्ट 4.5 और ये 6.96। ये क्योंकि कोविड ईयर था बोल के यहाँ पे थोड़ा सा आप देख सकते हो कि एवरेज जो सैलरी है वो थोड़ा रिड्यूस हुआ है लास्ट ईयर से। लेकिन वहीं पे अगर आप फिर से देखोगे जो है 21-22 आया, सैलरी फिर से इंक्रीज हो गया, 27.43 गया है हाईएस्ट CSE के लिए, जहां पे कि डबल ई के लिए 21 लाख हुआ है और एमई के लिए 16 लाख हाईएस्ट हो गया है। तो बीटेक का प्लेसमेंट पैकेज भी यहाँ पे काफी अच्छा है अगर आप देखेंगे तो। अगर अब मैं एमटेक का प्लेसमेंट का बात करूं तो एमटेक प्लेसमेंट जो भी लोग यहाँ पे एमटेक के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि CSE branch IIT Bhilai में अगर आप 2019-20 का देखेंगे तो 8 में से 7 बच्चे प्लेस हुए थे। 2021 जो कि कोविड ईयर था 100% प्लेसमेंट था, जबकि 21-22 में भी 100% प्लेसमेंट है। तो ये एक काफी गुड इंडिकेशन है जो लोग भी CSE branch IIT Bhilai में एमटेक करने का आप लोग सोच रहे हैं उनके लिए।
अगर मैं डबल ई की बात करूं तो यहाँ पे डबल ई में थोड़ा सा स्टेटस जो है थोड़ा सा कम है। अभी मैं बात करूंगा कि ऐसा कम क्यों है, आगे वीडियो सेशन में आप लोग जरूर बने रहिएगा, मैं पूरा बात करूंगा कि क्यों कम है यहाँ पे डबल ई ब्रांच में अगर आप एमटेक करने जाते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फोर बच्चों में से, चार बच्चों में से सिर्फ एक का प्लेसमेंट हुआ उन्नीस बीस में, जबकि इक्कीस बाईस में तो और भी खराब हालत था। नौ में से सिर्फ एक बच्चों का प्लेसमेंट हुआ है और इक्कीस बाईस में तो किसी का प्लेसमेंट डबल ई ब्रांच में हुआ नहीं है एमटेक में। मैकेनिकल की बात करूं तो यहाँ पे भी सेम ही हालत है, आप देख सकते हो उन्नीस बीस में सात में से एक बच्चे का हुआ, बीस इक्कीस में पांच में से शून्य का हुआ और इक्कीस बाईस में छह में से सिर्फ तीन बच्चे का प्लेसमेंट हुआ है मैकेनिकल ब्रांच एमटेक में, ठीक है। एवरेज सैलरी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि उन्नीस बीस में सीएसई के लिए हाईएस्ट 11.59 गया था, लोएस्ट 7, और जो एवरेज पे पैकेज है वो 9.78 अराउंड 10 लाख के आसपास। डबल ई में क्योंकि एक ही बच्चा प्लेस हुआ था तो 7.42, मैकेनिकल में भी एक हुआ था तो 6.25। वहीं जबकि बीस इक्कीस में आप देख सकते हो कि सीएसई के लिए जो है सैलरी, एवरेज सैलरी भी बढ़ चुका है, हाईएस्ट भी बढ़ा है और लोएस्ट भी बढ़ा है, जबकि डबल ई के लिए यहाँ पे कम हुआ है। और इक्कीस बाईस में आप देख सकते हो कि ये जो है सीएसई के लिए 13.5 हाईएस्ट था, यहाँ पे एवरेज लोएस्ट जो है 9.5 और एवरेज जो है 8.9, जबकि मैकेनिकल के लिए यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो ये एक गुड इंडिकेशन है। अब मैं आप लोगों से बात करता हूं कि जो रिक्रूटर्स जो कि IIT Bhilai में आए थे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे इतने सारे रिक्रूटर्स आए हैं इन द लास्ट थ्री ईयर, जहां पे कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी है, ठीक है, आपके एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशंस भी है, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स है, साथ ही यहाँ पे जो है बड़े आईटी कंपनीज भी आए हैं। तो रिक्रूटमेंट अभी बहुत अच्छा, ऐसे नहीं बोलूंगा कि एमटेक में बहुत अच्छा तो नहीं हो रहा है, लेकिन बीई बीटेक में काफी अच्छा हो रहा है। तो एमटेक में अभी अगर मैं बात करूं कि रिक्रूटमेंट अगर, अगर बढ़ाना है तो क्या करना है, मैं वीडियो सेशन में बात करूंगा, प्लीज आप लोग एंड तक जरूर देखिए। तो ग्रोथ ऑफ प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स अगर मैं बात करूं तो लास्ट थ्री इयर्स में आप देख रहे हो, जो कि मैंने अपना डेटा भी प्रेजेंट किया, आप देख सकते हो कि वहां पे अभी number of students versus number of placement offer, ये जो है अभी ईयर ऑन ईयर इंक्रीज हो रहा है। तो ये एक गुड इंडिकेशन है। मैं ऐसा बोल क्यों रहा हूं, क्योंकि अभी न्यू कैंपस में IIT Bhilai शिफ्ट हो चुका है, तो जो ही अपना इंफ्रास्ट्रक्चर ये लोग ग्रो करते हैं ना, तो रिसर्च प्रोसेस, रिसर्च लैब वगैरह जो भी फैसिलिटीज रहते हैं वो भी वहां पे रहता है। तो इस वजह से रिक्रूटर क्या होते हैं, ज्यादा इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि वहां पे जो बच्चे होते हैं उनका जो है ग्रूमिंग प्रोसेस जो रहता है वो काफी अच्छा रहता है कंपेयर टू अगर आप एक टेम्पोररी कैंपस पे जब ये क्लासेस चल रहे होते हैं तब।
तो एवरेज सीटीसी और नंबर ऑफ रिक्रूटर्स जो कैंपस विजिट कर रहे हैं वो भी आप देख रहे हो कि एवरेज ईयर ऑन ईयर जो है इंक्रीज हो रहा है। ग्रोथ प्लेसमेंट की स्टैटिस्टिक्स की बात करूं तो एवरेज सीटीसी 22% इंक्रीज हुआ है। ऑफर्स जो मिल रहे हैं बच्चों को 40% वो इंक्रीज हुआ है। रिक्रूटर जो सर्च कर रहे हैं बच्चों को वो भी 31% इंक्रीज है और प्लेसमेंट भी 52% इंक्रीज हो रहा है। ये सब डेटा जो है मैंने IIT Bhilai के प्लेसमेंट रिकॉर्ड से ही लिया है, आप लोग भी जाके चेक कर सकते हो। हायर स्टडीज में भी काफी सारे बच्चे गए, 13 बच्चे गए, तो आप देख सकते हो काफी अच्छे इंस्टीट्यूट्स में भी गए हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि मेरा टेक ऑन IIT Bhilai, सबसे पहले मैं बताता हूं कि एमटेक का रिक्रूटमेंट क्यों नीचे है। तो अगर आप मेरा IIT Bhilai वाला वीडियो देखे होंगे तो वहां पे मैंने बोला है कि जो गेट स्कोर है वो काफी लो तक जाता है, 300 तक भी चले जाता है। तो अब जो बच्चे 300 तक गेट स्कोर गए हैं, इसका मतलब ये होता है कि आपने गेट के टाइम में प्रिपरेशन सही से नहीं किया है। 90% ऑफ द बच्चे ऐसे होते हैं जिनका प्रिपरेशन सही नहीं होता है, जिनके बेसिक क्लियर नहीं होते, इसी वजह से उनका लो गेट स्कोर आता है। 10% बच्चे ऐसे होते हैं कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हो जाते हैं, जैसे तबीयत खराब हो गया है ना, या सेंटर में आप गए वहां पे कुछ इश्यूज हुआ, उस वजह से उनका रैंक खराब आ जाता है। तो उन बच्चों को मैं बोलूंगा जो 90% वाले कैटेगरी में है, आप IIT में भी जाके जब आपको एक चांस मिलता है वहां पे भी जाके अगर आप बैड परफॉर्म करते हैं, ठीक है, आप चीजों कंसेप्ट को समझना ही नहीं चाहते, तो वहां पे आपके प्लेसमेंट जो है गिरेगा ही, क्योंकि आपके मार्क्स कम आएंगे, ठीक है। तो इसी वजह से मैं ये बोलूंगा कि अगर आप IIT Bhilai एमटेक के लिए ज्वाइन कर रहे हो तो यहाँ पे आपको जाके सबसे पहले आपको आपके कंसेप्ट को ब्रश अप करना है, आपने जो भी बी बीटेक में सीखा है उसको बहुत अच्छे से जाके वहां पे सीखना है, साथ ही आपके जो गेट के बेसिक कंसेप्ट लेवल है उसको आप प्रिपेयर करके जाइए, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं बीटेक का, तो बीटेक का यहाँ पे प्लेसमेंट रिकॉर्ड काफी अच्छा है, ठीक है। अगर आप अपना सीजीपीए मेंटेन रखेंगे इन द 4 ईयर तो यहाँ पे आपके प्लेसमेंट में कोई भी इशू होने नहीं वाला है, मैं आप लोगों को ये गारंटी देता हूं। साथ ही अभी क्योंकि न्यू कैंपस में, परमानेंट कैंपस में IIT Bhilai चल रहा है, तो प्लेसमेंट और भी ज्यादा अच्छे होने वाले हैं compare to other new IITs, ठीक है। तो इसी के साथ मैं वीडियो सेशन को यहाँ पे एंड करूंगा। अगर आप लोगों को कोई डाउट रहता है तो जरूर कमेंट कीजिएगा और वीडियो को प्लीज जितना हो सके लाइक कर दीजिए, क्योंकि यही मेरा मोटिवेशन होता है, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, धन्यवाद।